नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने फेवरेट ग्रुप चैनल ThreeLittleTutor में। दोस्तों, हमारे चैनल पर आपको केंद्रीय विद्यालय एडमिशन से जुड़ी सभी महत्वपूर्ण जानकारियां पिछले वर्ष से ही वीडियोस के माध्यम से टाइम टू टाइम दी जा रही हैं। दोस्तों, इस बार भी हमारा यही प्रयास है कि आपको केंद्रीय विद्यालय एडमिशन से जुड़ी सभी महत्वपूर्ण जानकारियाँ टाइम टू टाइम दी जाएँ ताकि आपके बच्चे का केंद्रीय विद्यालय में सक्सेसफुल एडमिशन हो सके। दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं जो आपके बच्चे की अभी लिस्ट आएगी, जो लॉटरी रिजल्ट की लिस्ट आएगी, उसमें आप देखेंगे कि उसमें सिलेक्शन लिस्ट होगी और वेटिंग लिस्ट होगी। तो ये सिलेक्शन लिस्ट और वेटिंग लिस्ट क्या होता है, क्योंकि पिछली बार जब ये लिस्ट आई थी तो पेरेंट्स को बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूज़न हुआ था, उनको रिजल्ट समझने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हुई थी। तो दोस्तों, अभी लिस्ट नहीं आई है 2022-23 की, लेकिन कुछ दिन में ही केंद्रीय विद्यालय संगठन द्वारा जारी की हुई ऑफिशियल एडमिशन गाइडलाइन के हिसाब से कुछ दिन बाद जो है ये लिस्ट जारी होने वाली है। तो दोस्तों, इस लिस्ट को आप अपने बच्चे के रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ वगैरह का इस्तेमाल करते हुए K V S online admission dot K V S dot G O V dot in, जहां से आपने क्लास वन में एडमिशन के लिए अपने बच्चे का फॉर्म भरा था, उस वेबसाइट पर लॉगिन करके अपने बच्चे की लॉटरी लिस्ट देख सकते हैं। दोस्तों, जो लॉटरी लिस्ट दिखती है वो कुछ इस तरीके की दिखती है। ये जो लॉटरी रिजल्ट है ये पिछले साल एक बच्ची का है, ये मैं एग्जाम्पल के तौर पर आपको दिखा रहा हूँ और इसमें ये सारी चीज़ें आपको मैं समझाऊँगा कि इसमें ये जो लिखा हुआ है, ये जो लॉटरी का रिजल्ट लिखा हुआ आपको दिख रहा है, इसमें ये चीज़ें क्या-क्या हैं और आपके बच्चे के एडमिशन कैसे होते हैं। जो ये आरटी में 439 एंड वेटिंग लिस्ट 339 लिखा हुआ है, इसका क्या मतलब है, एसजीसी क्या होता है, इसमें जो 10 लिखा है और वेटिंग लिस्ट 2 लिखा हुआ है, इसका क्या मतलब होता है, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर में ये जो 23 है और वेटिंग लिस्ट 23 लिखी हुई है, इसका क्या मतलब होता है, और ये सर्विस कैटेगरी 1 में जो 78 लिखा हुआ है, इसके आगे कुछ नहीं लिखा हुआ है वेटिंग लिस्ट वगैरह, इसका क्या मतलब होता है। आगे मैं आपको इस वीडियो में पूरा सब कुछ समझाऊंगा ताकि आपको ये बिल्कुल समझ में आ जाए। जब भी आपके बच्चे का लॉटरी रिजल्ट इस तरीके से केंद्रीय विद्यालय संगठन की एडमिशन वाली ऑफिशियल वेबसाइट पर शो हो तो आप आसानी से समझ सकें कि हमारे बच्चे के रिजल्ट का जो करंट स्टेटस है वो क्या है। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और आपको अच्छे से समझाते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने एग्जांपल लिया है, ये जो लॉटरी रिजल्ट शो हो रहा है ये केवी दुर्ग यानी कि केंद्रीय विद्यालय दुर्ग छत्तीसगढ़ का ये जो लिस्ट है वो शो हो रहा है, इसलिए मैंने इस केंद्रीय विद्यालय का एग्जाम्पल भी यहाँ पर ले लिया है और आपको ये सारी चीज़ें इसी के आधार पर मैं आपको समझाने वाला हूँ। आप अपने बच्चे का इसी तरीके से देख लीजिएगा और इसी तरीके से निकाल लीजिएगा ताकि आपको भी समझ में आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखते हैं कि केंद्रीय विद्यालय दुर्ग में, तो दोस्तों आ, मैं केंद्रीय विद्यालय दुर्ग को पर्सनली जानता हूँ, तो वहाँ पर जो क्लास वन में टोटल सीटें हैं क्लास वन में एडमिशन के लेने के लिए वो 160 हैं। वहाँ पर क्लास वन में एडमिशन के लिए चार सेक्शन हैं, तो पर सेक्शन 40 सीट्स हैं, ठीक। तो दोस्तों 40 इंटू फोर वन सिक्सटी, तो टोटल 160 सीटें हैं वहाँ पर। तो दोस्तों टोटल 160 सीट में से जो 25% सीट्स होती हैं वो आरटीई राइट टू एजुकेशन शिक्षा के अधिकार अधिनियम के तहत जो फ्री वाले एडमिशन होते हैं उसके लिए रिजर्व्ड हैं, ठीक है। तो 160 का 25% कितना होता है, 40 सीट्स, यानी कि 160 में से 40 सीट्स जो हैं वो रिजर्व्ड हो जाती हैं आरटीई के लिए, ठीक।
राइट टू एजुकेशन एडमिशन के लिए वो रिजर्व हो जाती हैं। तो इस बच्चे का जो आप यहाँ पर देख सकते हैं लॉटरी रिजल्ट में आरटी कैटेगरी में दिखा रहा है, क्योंकि ये बच्चा आरटी कैटेगरी के लिए भी एलिजिबल था, सिंगल गर्ल चाइल्ड के लिए भी एलिजिबल थी और ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए भी एलिजिबल थी और सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी के लिए भी एलिजिबल थी। तो इन्होंने सारी कैटेगरीज को सिलेक्ट किया है जिसके लिए भी ये एलिजिबल थे, इसलिए इनका जो लॉटरी रिजल्ट आ रहा है वो सारी कैटेगरी का दिखा रहा है। तो आरटीई कैटेगरी में इनका जो लॉटरी नंबर है वो फोर्टीन फोर हंड्रेड थर्टी नाइन है एंड वेटिंग लिस्ट है थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन। तो दोस्तों इसको समझते हैं सबसे पहले कि ये ऐसा क्यों हो रहा है, इसका क्या मतलब है। तो दोस्तों इस बच्ची का जो आरटी लॉटरी नंबर है वो 439 है, चार सौ उनतालीस है और जो वेटिंग लिस्ट है वो 399 है, ठीक है। तो इस बच्ची का आरटी कैटेगरी में अभी फ़िलहाल के लिए जो स्टेटस शो हो रहा है वो 399 वेटिंग लिस्ट पर है वो, इसका अभी आरटी कैटेगरी में फाइनली सिलेक्शन नहीं हुआ है। तो दोस्तों इसको समझते हैं। देखिए इस बच्ची का जो लॉटरी नंबर है यानी कि आरटी कैटेगरी में जो कुल फॉर्म पड़े हुए हैं उस पर जो इसका नंबर आता है ये चार सौ उनतालीसवें नंबर पर आता है, यानी फोर हंड्रेड थर्टी नाइन्थ नंबर पर इसका जो है वो लॉटरी निकला हुआ है, ठीक। अब दोस्तों जैसे कि पहले नंबर से लेकर 40 नंबर तक जिसका लॉटरी होगा उसको तो फाइनल सिलेक्शन दे दिए, उन बच्चों का फाइनली सिलेक्शन हो गया, क्योंकि आरटी में टोटल जो सीट होती हैं वो 40 सीट होती हैं। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर 40 लिया है और इसको 439 में से माइनस कर दिया। तो इस बच्चे का जो लॉटरी नंबर है उसमें में से जब हम 40 माइनस करेंगे तो बचे जो हैं वो 399, इसीलिए इस बच्ची का 399 नंबर पर वेटिंग लिस्ट शो हो रहा है। इससे पहले जो बच्चे हैं वो भी वेटिंग लिस्ट में हैं, ठीक। सिर्फ जो फाइनल सिलेक्शन हुआ है वो अभी 40 बच्चों को हुआ है, क्योंकि ये 40 सीट ही रिजर्व होती हैं आरटी कैटेगरी में। तो दोस्तों अब आपको समझ में आ गया होगा कि इस बच्ची का जो लॉटरी नंबर है वो 439 है, यानी कि आरटी में जो टोटल फॉर्म पड़े थे उनका जो लॉटरी हुआ है उसमें इस बच्ची का जो लॉटरी नंबर है वो 439 पे है और पहले 40 बच्चों का सिलेक्शन हो गया, उसके बाद जो बच्चे हैं उन सबको वेटिंग लिस्ट में डाल दिया और उन वेटिंग लिस्ट में इस बच्ची का जो वेटिंग लिस्ट नंबर है वो 399 सो हो रहा है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। लॉटरी नंबर इसका 439 है और वेटिंग लिस्ट 399 सो हो रहा है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सिंगल गर्ल चाइल्ड कैटेगरी में ये 10 और ये वेटिंग लिस्ट 2 क्या है, इसको समझते हैं, ठीक। अब देखिए सिंगल गर्ल चाइल्ड कैटेगरी में टोटल जो सीटें होती हैं वो 8 हैं इस केंद्रीय विद्यालय में, क्योंकि इस केंद्रीय विद्यालय में टोटल 4 सेक्शन है क्लास 1 में एडमिशन के लिए। तो पर सेक्शन 2 सीटें रिजर्व होती हैं सिंगल गर्ल चाइल्ड कैटेगरी के लिए। तो 4 सेक्शन यानी टू इंटू फोर यानी कि टोटल 8 सीट्स जो हैं वो इस केंद्रीय विद्यालय में, केंद्रीय विद्यालय दुर्ग में वो क्लास 1 में एडमिशन के लिए सिंगल गर्ल चाइल्ड कैटेगरी में रिजर्व है। अब देखिए सिंगल गर्ल चाइल्ड कैटेगरी में इस बच्ची का जो लॉटरी नंबर है वो 10 है, यानी कि सिंगल गर्ल चाइल्ड कैटेगरी में जो फॉर्म पड़े हैं सारे फॉर्म की जो लॉटरी हुई है उसमें इसको जो लॉटरी नंबर मिला है वो 10 मिला है, ठीक। और जो वेटिंग लिस्ट नंबर है वो 2 है। तो इसको समझते हैं कि वेटिंग लिस्ट नंबर 2 इसका कैसे आया। देखिए इस बच्ची का लॉटरी नंबर 10 है, ठीक। तो जो टोटल सीटें हैं reserve single girl child category में जिन पे एडमिशन होना है, तो आठ बच्चियों को एडमिशन उन्होंने दे दिया, ठीक है। पहले लॉटरी से लेके आठ लॉटरी नंबर तक उन्होंने एडमिशन दे दिया। अब उसके बाद अब सीटें तो बची नहीं, अब उसके बाद जिसका लॉटरी नंबर होगा उनको वेटिंग लिस्ट अलॉट किया जाएगा। तो नौवें नंबर वालों को पहली वेटिंग लिस्ट और दसवें नंबर वालों को सेकंड वेटिंग लिस्ट। लेकिन इसी वजह से इनका जो वेटिंग लिस्ट है वो वेटिंग लिस्ट नंबर दो आ रहा है। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है दोस्तों। इसलिए इस बच्चे का जो वेटिंग लिस्ट है सिंगल गर्ल चाइल्ड कैटेगरी में वो दो सौ हो रहा है। अब आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाते हैं ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर, क्योंकि ये बच्ची OBC non creamy layer category से बिलोंग करती है, तो इसका जो ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर कैटेगरी में लॉटरी नंबर है वो तेईस है और जो वेटिंग लिस्ट नंबर है वो भी तेईस है। तो ये दोनों सेम क्यों हो रहा है? ये किसी भी जो कास्ट की रिजर्व कैटेगरी है उनका जो वेटिंग लिस्ट नंबर रहता है और जो लॉटरी लिस्ट नंबर रहता है वो सेम रहता है। आप किसी भी बच्ची का देखेंगे आपको सेम ही मिलेगा। तो ऐसा क्यों होता है? तो दोस्तों ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर, एससी या फिर एसटी कैटेगरी के जो बच्चे या बच्चियां हैं उनके लिए कोई अलग से जो सीटें हैं वो रिजर्व नहीं होती हैं। उनको रिजर्वेशन जो प्रायोरिटी कैटेगरी वगैरह है इसी के हिसाब से उनको साइमल्टेनियसली मिलता रहता है, ठीक है। उस पर जो है उनका जो रिजर्वेशन का क्राइटेरिया है वो भी फॉलो होता रहता है। इस वजह से इनकी जो जो कोई अलग से लॉटरी नहीं होती है, इनकी उसी लॉटरी में लॉटरी होता है। इस वजह से इनका जो कास्ट वाला यानी कि OBC non creamy layer lottery number तेईस है और वेटिंग लिस्ट भी तेईस सौ होता है। तो इसलिए दोस्तों इस बच्ची का जो है लॉटरी नंबर तेईस और वेटिंग लिस्ट भी तेईस सौ हो रहा है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अगला देखते हैं। अगले में आप देख सकते हैं कि यहाँ सर्विस कैटेगरी वन, इस बच्ची के जो माता पिता हैं वो सरकारी नौकरी में हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के, इस वजह से इसकी सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी वन लगी हुई है। तो इस सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी में यहाँ पर सेवेंटी एट शो हो रहा है और आगे कोई भी वेटिंग लिस्ट नहीं शो हो रहा है। तो अब आगे देखते हैं कि ये सेवेंटी एट कैसे शो हो रहा है और इसका क्या मतलब है। तो दोस्तों सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी वन में यहाँ पर सेवेंटी एट शो हो रहा है और आगे कोई वेटिंग लिस्ट नहीं है। दोस्तों अब देखते हैं इस केंद्रीय विद्यालय में टोटल क्लास वन में एडमिशन के लिए टोटल एक सौ साठ सीटें हैं, ठीक, टोटल एक सौ साठ सीटें हैं। अब जो लॉटरी की प्रक्रिया होती है उसमें सबसे पहले जो लॉटरी निकलती है वो आरटी कैटेगरी की निकलती है, ठीक। उसके बाद डिफरेंटली एबल्ड कैटेगरी भी आरटी कैटेगरी में शामिल कर लिया जाता है और उसकी निकलती है। उसके बाद जो लॉटरी होती है वो सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी वन और टू वालों की होती है, ठीक। इस सीरियल में जो है वो लॉटरी होती है और इसी सीरियल में सीट भरा जाता है। तो सबसे पहले देखते हैं टोटल एक सौ साठ सीट है, आरटी और डिफरेंटली एबल्ड कैटेगरी की जो है वो लॉटरी हो गई, उसमें चालीस सीटें भर ली गई, ठीक है। चालीस चालीस सीटें जब भर ली गई तो टोटल जो बची हैं इस केंद्रीय विद्यालय में क्लास वन में एडमिशन के लिए वो एक सौ बीस सीटें बची हुई हैं, ठीक। एक सौ साठ सीटें थी टोटल, आरटी और डिफरेंटली एबल कैटेगरी से चालीस सीटें भर ली गई, ट्वेंटी फाइव परसेंट जो सीट्स हैं वो भर ली गई। अब जो टोटल सीट बची हैं वो एक सौ बीस सीट बची हुई हैं, ठीक। एक सौ बीस टोटल सीट बची हुई हैं और इस बच्ची का जो लॉटरी है यानी कि सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी वन में वन से लेके जो लॉटरी बनती चली आ रही है उसमें इस बच्ची का जो लॉटरी निकला है वो अठहत्तरवें नंबर पर निकला हुआ है। यानी कि ये जो 120 बची सीटें हैं इन पर सर्विस कैटेगरी वन और टू वालों का एडमिशन होगा। पहले सर्विस कैटेगरी वन वालों का एडमिशन होगा, फिर सर्विस कैटेगरी टू वालों का एडमिशन होगा। तो तो दोस्तों 120 सीटों में से पहली जो सीट अलॉट होगी वो जिसका लॉटरी नंबर वन होगा उसको अलॉट होगी, फिर जिसका टू होगा उसको, ऐसे ऐसे करके। तो इस बच्ची का जो लॉटरी नंबर है वो सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी में अठहत्तर है। तो टोटल अवेलेबल सीटें 120 हैं। तो 120 यानी कि अठहत्तरवें नंबर पर अठहत्तरवीं जो सीट है वो इस बच्ची को अलॉट हो जाएगी। उसके बाद भी उनहत्तरवें और अस्सी, फिर इक्यासवीं, बयासवीं सीट, ऐसे करके 120 तक बच्चों को जो है वो कंफर्म सीट मिल जाएगी। इसी वजह से यहाँ पर जो 78 लिखा हुआ है उसके आगे वेटिंग लिस्ट नहीं आ रहा है, क्योंकि इसको कंफर्म सीट मिल चुकी है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गई होगी। यहाँ पर इसलिए वेटिंग लिस्ट नहीं लिख के आ रहा है क्योंकि इस बच्ची का जो लॉटरी नंबर है वो 78 है, यानी कि इसका जो लॉटरी हुआ है सर्विस कैटेगरी वन में टोटल अवेलेबल सीट 120 है और इस बच्ची का जो लॉटरी नंबर है वो अठहत्तर ही है, यानी कि सीटें अभी ज़्यादा हैं, यानी कि इसका जो नंबर आ गया है वो अठहत्तरवें नंबर पे ही आ गया है। 120 सीट में से अठहत्तरवीं नंबर की जो सीट है वो इसको मिल चुकी है, इस वजह से इसका यहाँ पर वेटिंग लिस्ट नहीं आ रहा है और इसका जो एडमिशन है वो कंफर्म्ड है, फाइनल सिलेक्शन है, यानी कि कोई भी वेटिंग लिस्ट नहीं है, इस वजह से यहाँ पर वेटिंग लिस्ट नहीं शो हो रहा है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। अब इस सारे का एक मैं आपको कंक्लूजन देता हूँ, इससे आप बहुत आसानी से समझ लेंगे कि किस तरीके से ये लॉटरी होती है। दोस्तों अगर लॉटरी नंबर, ठीक है, अगर बच्ची का जो लॉटरी नंबर है वो बराबर है या कम है total available seat in particular category, किसी भी पर्टिकुलर कैटेगरी में, चाहे वो आरटी हो, सिंगल गर्ल चाइल्ड हो या सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी हो, उसमें जो टोटल अवेलेबल सीट हैं, जैसे कि यहाँ पर टोटल अवेलेबल सीट आप देख सकते हैं कि सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी वन और टू के लिए 120 थी। तो दोस्तों जो टोटल अवेलेबल सीट्स हैं, अगर बच्ची का जो लॉटरी नंबर है वो उसके बराबर होता है या उससे कम होता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 78 है तो 120 से कम है, तो आपकी बच्ची का जो एडमिशन है वो सिलेक्शन लिस्ट में आएगा, जो है आपके बच्चे का या बच्ची का सिलेक्शन लिस्ट में आएगा, वेटिंग लिस्ट में नहीं जाएगा, ठीक है, और बच्ची का जो एडमिशन है वो कंफर्म हो जाएगा। यदि लॉटरी नंबर ज़्यादा है अवेलेबल सीट के हिसाब से तो आपके बच्ची का जो स्टेटस शो करेगा वो वेटिंग लिस्ट में शो करेगा, जैसे कि इस बच्ची का इस पर्टिकुलर कैटेगरी में शो हो रहा है 399 वेटिंग लिस्ट और सिंगल गर्ल चाइल्ड में टू वेटिंग लिस्ट। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी आपको कुछ नहीं समझ में आया है तो इस वीडियो को आप दोबारा से देखिए और उम्मीद करते हैं कि ये आप थोड़ा सा अपना भी दिमाग लगाएंगे तो समझ में आ जाएगा। और दोस्तों अगर अभी भी आपको कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, और अगर आप कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप सुझाव दे सकते हैं।
और दोस्तों उम्मीद करते हैं कि इस जानकारी से आपको ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा होगा, क्योंकि दोस्तों लॉटरी रिजल्ट कुछ दिन बाद डिक्लेयर होने वाला है। जब अचानक से इस तरीके का स्टेटस सामने आ जाता है तो पेरेंट्स बिल्कुल घबरा जाते हैं। पिछली बार बहुत सारे पेरेंट्स को बहुत सारे कन्फ्यूज़न थे इस चीज़ को लेके, इसलिए मैं इस बार इस वीडियो को पहले ही डाल दे रहा हूँ पिछले साल का एग्जाम्पल लेके, क्योंकि हर बार लगभग जो रिजल्ट आता है इसी तरीके का आता है, इसी तरीके से डिक्लेयर होता है। तो इस वजह से दोस्तों पहले से आप देखे रहेंगे तो आपको कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा और आप अच्छे से इस रिजल्ट को समझ सकेंगे और उसके हिसाब से डिसीजन ले सकेंगे कि आगे क्या करना है। क्योंकि दोस्तों ये लॉटरी रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद फिर दूसरी लिस्ट भी आती है, फिर तीसरी लिस्ट भी आती है, तो इस लॉटरी रिजल्ट के आधार पर आपको आगे डिसीजन लेना रहता है, इसलिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Thank you so much for watching. इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों ये सब एनालिसिस करना और आ, उसके बाद वीडियो क्रिएट करने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें बहुत से चैनल बताते हैं, लेकिन ये सब जो एक एनालिसिस वाली चीज़ें होती हैं ये हम कोशिश करते हैं कि अलग-अलग तरीके से ढूंढ कर आपको समझाएं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। इसमें बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है। तो दोस्तों अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इस तरह का कंटेंट हम अपने चैनल पर लगातार डालते रहते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद। आई होप दैट कि सबके बच्चों का एडमिशन हो जाए।